हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TheFutureEducation पे। तो फ्रेंड्स, फ्यूचर एजुकेशन ने ठाना है स्टूडेंट्स को केवल सही और सटीक जानकारी उपलब्ध करवाना है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ अभी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज आपके लिए क्या खास लेकर आया है TheFutureEducation और क्या आपके लिए बिल्कुल जो सही और सटीक जानकारी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट जो जानकारी है उसके बारे में आपको बतला ले बता देना चाहूँगा। तो चलिए हम सीधा अपना जो क्रोम ब्राउज़र है उसको ओपन कर लेते हैं और उसके पश्चात हम चलते हैं R S M S S B की वेबसाइट पर। चलिए देखते हैं। जैसे ही हम क्लिक हमने क्लिक किया इस पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीधा यहाँ पे दिया गया लेटेस्ट न्यूज़, और लेटेस्ट न्यूज़ में अगर आप जाएंगे तो ये स्क्रीन खुल के आपके सामने आ जाएगी। खुल रही है फ्रेंड्स ये स्क्रीन, तो आपको थोड़ी सी प्रतीक्षा करनी होगी। और ये जो है स्क्रीन पूरी खुल चुकी है और यहाँ ऊपर ही ऊपर एक R S M S S B के द्वारा पटवारी के संबंध में एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं और इसको डाउनलोड करे बाद में आपको दिखा देना चाहूँगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए जानकारी अभी निकल कर सामने आ रही है। ये आप देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन जो है अभी सत्ताईस सत्ताईस जनवरी दो हज़ार बाईस का है और कार्यालय की तरफ से क्या आदेश दिए गए हैं, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा आदेश जारी किए गए हैं। पटवार सीधी भर्ती परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के परीक्षा परिणाम के संबंध में अभ्यर्थियों के द्वारा Normalization के संबंध में दिए गए ज्ञापन के मद्देनज़र समीक्षा हेतु एक्सपर्ट कमेटी के समक्ष विचारार्थ रखा जाएगा। तो फ्रेंड्स, कुछ लोगों को जो है इस Normalization के संबंध में कुछ संशय था, कुछ प्रॉब्लम हो रही थी, तो स्टूडेंट्स ने जो है इसके संबंध में ज्ञापन रखा है R S M S S B के समक्ष। तो उन्होंने जो है इस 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 प्रॉब्लम को समझते हुए और इसको सॉल्व करने के लिए जल्द ही इसकी समीक्षा करने के लिए एक्सपर्ट कमेटी के समक्ष विचार के लिए रखा जाएगा कि क्या Normalization सही तरीके से हुआ है या नहीं हुआ, और अगर सही तरीके से हुआ है तो आगे क्या किया जाएगा, और अगर और भी जो भी कोई आपकी जो भी सॉल्यूशन निकलता है वो जल्द से जल्द निकाल कर और स्टूडेंट्स के समक्ष जो है वो प्रस्तुत किया जाएगा। तो इसके लिए जो है आ, हमें R S M S S B का धन्यवाद देना चाहिए। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर मिलेगी आपको सही और सटीक जानकारी। Okay, thank you friends.